झपट जी का कुर्ता और पिंकी।
उम्मीद है झपट जी घर पर ही होंगे। झपट अंकल इत्र लगाया जा रहा है, क्या कहीं जाने की तैयारी है?
पिंकी, तुम यहाँ क्यों आ गई? मुझे मिनिस्टर साहब ने दोपहर के खाने पर बुलाया है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि मुझे बातों में कोई उलझाए।
मज़ाक कर रहे हैं क्या? मिनिस्टर एक मामूली आदमी को दावत पर बुलाएगा।
क्यों नहीं? वह और मैं बचपन में इकट्ठे स्कूल में पढ़ते थे और पिटते। उस दावत में और भी प्रतिष्ठित लोग जैसे गवर्नर, राजदूत, वाइस चांसलर वगैरह भी आमंत्रित हैं।
एक बात बताइए, इतनी देर से आपने अपना हाथ छाती पर क्यों रखा हुआ है? क्या वहाँ दर्द है?
नहीं, मेरे कुर्ते पर स्याही का धब्बा लगा है, मैं नहीं चाहता इसे कोई देखे।
लेकिन जब वहाँ इतने प्रतिष्ठित लोगों से हाथ मिलाएँगे या खाना खाएँगे तो हाथ धब्बे से तो हटाना ही पड़ेगा।
इतनी दूर तक तो मैंने सोचा ही नहीं था।
रुकिए, मेरे पास धब्बा मिटाने वाला लोशन है, मैं उसे घर से लाती हूँ।
जल्दी आना। कभी पिंकी भी काम की बात करती है।
मैं लोशन ले आई।
यह रहा कुर्ता।
बस कुछ देर इंतज़ार कीजिए। लीजिए, शाही का धब्बा साफ़ हो गया, आप कुर्ता पहन सकते हैं।
लेकिन तुम्हारे मैले हाथों से तो मेरे कुर्ते पर कई धब्बे लग गए।
क्यों ना कुर्ते को गहरे रंग में रंग दिया जाए, तब यह धब्बे नहीं दिखेंगे।
यह काम तुम ही करोगी।
मैं इसे रंग कर अभी लाई।
मिनिस्टर की भोज का वक्त होता जा रहा है, क्या मुसीबत है।
कुर्ता रंगीन होने से सारे धब्बे मिट गए हैं। इसे पहनकर आप पहले से भी ज़्यादा रौबीले लगेंगे। धूप में ये जल्दी सूख जाएगा, फिर यह पहनने के लिए तैयार हो जाएगा।
पिंकी, क्या मेरा कुर्ता सूख गया?
अभी नहीं,
पिंकी, भोजन का समय निकला जा रहा है।
बस कुछ देर और इंतज़ार कीजिए। लीजिए, कुर्ता सूख गया, इसे पहन लीजिए।
शुक्र है। आ, ऊ, आ।
क्या हुआ?
कुर्ता सिकुड़ गया है।